फ्लिपकार्ट ऑर्डर को रिटर्न कैसे करें। दोस्तों, अगर आपने फ्लिपकार्ट से कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर किया है और आपको सही प्रोडक्ट नहीं मिला है, कहने का मतलब ये है कि आपने कोई ऐसा प्रोडक्ट मंगाया है और वो प्रोडक्ट आपको सही नहीं मिला है। उदाहरण के लिए आपने कोई ड्रेस मंगाया है रेड कलर का और उसमें आपको ब्लू कलर का ड्रेस मिल गया है, या फिर आपने कोई ईयरफोन मंगाया है और उसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही बेकार है, उसका तार वार कोई फटा हुआ है, तो उसे आप रिटर्न कैसे करेंगे और उसका पैसा अपने बैंक अकाउंट में रिफंड कैसे लेंगे, आज की इस वीडियो में 2024 का बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस बताने वाला हूं, जिससे दोस्तों आपने फ्लिपकार्ट से कोई भी सामान लिया है और उसे रिटर्न करके अपना पैसा बैंक अकाउंट में वापस लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंटिन्यू एंड तक देखिए, क्योंकि दोस्तों लेटेस्ट प्रोसेस बताऊंगा। 2024 में सब कुछ बदल चुका है। कैसे आप फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन से किसी भी ऑर्डर का रिटर्न अपने बैंक अकाउंट में कैसे लेंगे, स्टेप बाय स्टेप गाइड मैं आपको करूंगा। इसीलिए दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना, क्योंकि अगर आप एक भी स्टेप मिस कर देते हो तो आपको बैंक अकाउंट में पैसा नहीं मिलेगा। फिर आप कमेंट करके बोलोगे कि भाई ये ट्रिक जो है काम नहीं कर रही है, मुझे बैंक अकाउंट में अपना रिफंड का पैसा नहीं मिला। तो इसीलिए वीडियो को कंटिन्यू एंड तक देखते रहिए। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाती है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके बगल में घंटी को दबा के ऑल पे सेट कर लीजिए। इससे दोस्तों ये फ़ायदा होगा कि जब भी हम इस प्रकार की कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि फ्लिपकार्ट के किसी भी ऑर्डर का रिफंड अपने बैंक अकाउंट में कैसे लेंगे। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और दोस्तों आपको उस नंबर से अकाउंट को लॉगिन कर लेना है जिस अकाउंट से आपने कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर किया है और उससे आप रिफंड करना चाहते हैं। तो उदाहरण के लिए दोस्तों हमने ये प्रोडक्ट मंगाया है और ये प्रोडक्ट हमें ख़राब मिल चुका है और इसे हमें रिफंड करना है। तो सबसे पहले उस अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद फ्लिपकार्ट का एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों नीचे की साइड आपको चार पाँच अलग अलग ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे कि होम, कैटेगरीज, नोटिफिकेशन, अकाउंट और कार्ट। तो आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले ऊपर पे ही आपको ऑर्डर्स नाम का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको ऑर्डर्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपने फ्लिपकार्ट से जो भी प्रोडक्ट ऑर्डर किया है, जितने भी प्रोडक्ट ऑर्डर किया है, उसकी लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी कि, कि आपने कब कब कौन सा प्रोडक्ट ऑर्डर किया है। अब दोस्तों आप इनमें से जिस भी प्रोडक्ट को रिफंड करना चाहते हैं और उसका पैसा अपने बैंक अकाउंट में वापस लेना चाहते हैं, उस प्रोडक्ट को आप सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हमने ये वाला प्रोडक्ट हमने ऑर्डर किया था और ये 14 जनवरी को यहाँ पर हमारे पास डिलीवर हुआ है और इस प्रोडक्ट में हमें कोई खराबी देखने को मिली है, ये हमें ख़राब प्रोडक्ट मिल गया है और इसे हमें रिफंड करना है। तो यहाँ पर दोस्तों इस प्रोडक्ट के ऊपर आपको एक बार क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दोस्तों ऑर्डर कब आपका कंफर्म हुआ था वो डेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और ये आपको कब डिलीवर हुआ था वो वो डेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा।
अब दोस्तों यहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट आप ऑर्डर करते हैं, अगर उसमें रिफंड पॉलिसी होता है, आप पैसा लेने का पॉलिसी होता है, तो यहाँ पर दोस्तों मैक्सिमम सात दिनों तक यहाँ इसका पॉलिसी होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे देखने को मिल जाएगा रिटर्न पॉलिसी वैलिड टिल जनवरी 21, यानी कि दोस्तों सात दिनों का रिटर्न पॉलिसी मिलता है। इन्हीं सात दिनों के अंदर आपको यहाँ पर प्रोडक्ट को रिटर्न करना है और अपना पैसा वापस लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे रिटर्न का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको रिटर्न वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप रिटर्न वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने एक कारण पूछा जाएगा कि आप किस कारण से इस प्रोडक्ट को रिटर्न करना चाहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको आपके सामने पाँच या छः अलग अलग कारण देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि अगर आपको कोई रॉन्ग आइटम मिला है तो आपको ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है। अगर आपके बॉक्स में कोई जो पैकेजिंग है उसमें कोई मिसिंग है तो आपको ये वाला चूज़ करना है। आपका प्रोडक्ट काम नहीं कर रहा है, इंस्टॉल नहीं हो रहा, तो आपको ये वाला जो ऑप्शन है उसे चूज़ करना है। आपका प्रोडक्ट डिफेक्टिव मिला है कि यानी कि टूटा फूटा मिला है तो आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है। कोई ब्रोकन या डैमेज प्रोडक्ट मिला है तो इसे भी चूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों quality of the product not as expected, जैसा कि आपने सोचा था वैसा प्रोडक्ट आपको नहीं मिला तो आपको इस ऑप्शन को चूज़ कर लेना है। तो दोस्तों आपको आपका जो प्रोडक्ट है जिस भी कारण से आपको रिटर्न करना है वो कारण आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि दोस्तों हमारा जो प्रोडक्ट है वो डिफेक्टिव है, हम हमने एक ईयरफोन मंगाया है और इसकी क्वालिटी बहुत ही बेकार आ रही है, तो यहाँ पर हमने the product received is defective choose कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक और कारण देना है कि आपका प्रोडक्ट चार्ज नहीं हो रहा है, साउंड क्वालिटी ख़राब है, या फिर यहाँ पर साउंड क्वालिटी not expected, या फिर वाईफाई सेलुलर पर काम नहीं कर रहा है, तो आपका जो भी प्रॉब्लम है उसे आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों हम इस प्रॉब्लम को सिलेक्ट कर लेते हैं। नीचे दोस्तों आपको एक कमेंट का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर दोस्तों आपको लिख देना है कि आपको किस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पर आपको लिख देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ साउंड क्वालिटी इशू। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको रिप्लेसमेंट या फिर रिटर्न का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों इस प्रोडक्ट में रिप्लेसमेंट होगा तो आपको रिप्लेसमेंट मिलेगा, अगर आपको रिटर्न मिले रिटर्न होगा तो रिटर्न मिलेगा। तो यहाँ पर हमारे इस प्रोडक्ट में रिप्लेसमेंट का ऑप्शन है तो रिप्लेसमेंट वाले ऑप्शन को हम चूज़ कर लेंगे और नीचे दोस्तों यहाँ पर कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पिकअप एंड रिप्लेसमेंट, यानी कि दोस्तों हमारा जो प्रोडक्ट है वो पिकअप किया जाएगा, उसके बाद ये रिप्लेस किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप सबमिट वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों रिप्लेसमेंट सक्सेसफुली इनिशिएटेड हो जाएगा, यानी कि दोस्तों आपको कब ये रिप्लेस होगा, कब आपका प्रोडक्ट लिया जाएगा आपसे और फिर आपको नया प्रोडक्ट कब दिया जाएगा, तो यहाँ पर आपको वो डेट डेट जो है देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर 19 जनवरी 2024 को हमारा जो प्रोडक्ट है वो वो है रिप्लेसमेंट हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों हमारे इस प्रोडक्ट में रिटर्न का ऑप्शन नहीं था, जब हम इस प्रोडक्ट को, ये प्रोडक्ट हमें मिलेगा और वो प्रोडक्ट भी ख़राब मिलता है तो उसमें हमें रिटर्न का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। फिर दोस्तों मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा कि प्रोडक्ट को रिटर्न करके अपने बैंक अकाउंट में पैसे को कैसे लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको दिखा दिया कि कैसे आप फ्लिपकार्ट से किसी भी प्रोडक्ट को रिटर्न या रिप्लेसमेंट कैसे कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ ही दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और घंटी को दबा के ऑल पे सेट कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोज़ इस चैनल पर रोज़ाना अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Good bye and take care.